1930 में डॉक्टर सीवी रमन, जिन्होंने स्कैटरिंग ऑफ लाइट की डिस्कवरी की थी, उनके नाम के ऊपर जो है वो ये डे मनाया जाता है 28 फरवरी को। हर साल 28 फरवरी को जो है वो नेशनल साइंस डे सेलिब्रेट किया जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। जय हिंद, welcome to Vijaypath education Palampur. आप सभी का एक बार फिर से हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हार्दिक स्वागत है। आज एक बार फिर से हम Static GK को डिस्कस करेंगे, जिसमें SSC GD और RRB NTPC के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम डिस्कस करने वाले हैं। So most important question, previous year के क्वेश्चन जीके के आपके लिए मैं यहाँ पे लेके आया हूँ। सो स्टार्ट करते हैं आज की इस बेहतरीन क्लास को। <clears throat> सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, what is the full form of COVID-19, यानी कि कोविड-19 जो कोरोना वायरस 2019 में आया था उसकी फुल फॉर्म आपसे पूछी गई है कि कोविड-19 की फुल फॉर्म क्या है, उसका पूरा नाम क्या है। कोरोना दिसंबर 19, corona virus disease 19, corona virus digital 19, corona virus दिसंबर 19। तो इसकी जो प्रॉपर फुल फॉर्म है वो है कोरोना वायरस डिजीज 19, 2019 में आई थी, इसलिए ऑप्शन नंबर बी जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। कोविड-19 सबसे घातक बीमारी थी और 2019-20 के आसपास पूरे विश्व में जो है वो लॉकडाउन भी लगाया गया था। कोविड-19 का पूरा नाम कोरोना वायरस डिजीज 19 है और कोविड-19 एक वायरल संक्रमण रोग है। ये जो है वो एक क्या, एक वायरस है। ध्यान रखना आपने, साइंस में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। ये क्या है, एक वायरस है जो कि यहाँ पे लिखा भी गया है, वायरस के कारण ये फैलता है। इसका नाम जो है वो कोरोना रखा गया था। Next question, national science day is celebrated on, यानी कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और जो हमारे इंडिया के जो नोबेल प्राइज विनर थे पहले, जिनको साइंस में नोबेल प्राइज दिया गया था 1930 में डॉक्टर सीवी रमन, जिन्होंने स्कैटरिंग ऑफ लाइट की डिस्कवरी की थी, उनके नाम के ऊपर जो है वो ये डे मनाया जाता है 28 फरवरी को। हर साल 28 फरवरी को जो है वो नेशनल साइंस डे सेलिब्रेट किया जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कौन कौन से डेज जो हैं वो कब कब मनाए जाते हैं, इंपॉर्टेंट डेज बताए गए हैं।
सबसे पहला है 14 सितंबर। 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। याद रखना आपको, 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाते हैं। 1 अक्टूबर को जो है वो विश्व शाकाहारी दिवस मनाया जाता है, विश्व शाकाहारी दिवस। 26 नवंबर को जो है वो राष्ट्रीय संविधान दिवस मनाते हैं, क्योंकि इस दिन संविधान को लागू किया गया था। और 3 अक्टूबर को जो है वो जर्मन एकता दिवस मनाया जाता है। तो इस तरीके से थोड़े से यूनिक लेवल के क्वेश्चन जो है वो आपके पेपर्स में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा question number 3, in which year was the railway budget merge with the general budget in India? यानी कि भारत में किस साल में रेल बजट को, इनकी जो रेलवे का एक अलग बजट आता है, जैसे Defence का अलग बजट आता है, तो रेलवे के बजट को नॉर्मल बजट में ऐड किया गया था, आम बजट में ऐड किया गया। तो कब किया गया था? 2015, 2016, 2017 या 2018? इसका राइट आंसर रहेगा 2017। 2017 को भारत ने, यानी कि जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है, उन्होंने रेल बजट को जो है वो आम बजट में, जनरल बजट में मिक्स किया था, उसको मर्ज किया गया था 2017 में। वर्ष 2017 में रेल बजट को आम बजट में मिलाया गया। भारत सरकार ने 21 सितंबर 2016 को जो है वो क्या दी थी, मंजूरी दी थी, यानी कि उसको उन्होंने पास किया था, उसके बिल को पास किया था कि हाँ ऐसी चीज जो है वो होनी चाहिए। उसके बाद 1 फरवरी 2017 को पहला संयुक्त बजट संसद में पेश किया गया। रेलवे के लिए अलग से बजट पेश करने की परंपरा 1924 से शुरू की गई थी, यानी कि 1924 से रेलवे के लिए जो है वो अलग बजट दिया जाता था। यानी कि अगर किसी के पास 100 रुपया है तो 100 रुपए में से कुछ हिस्सा, कुछ रुपीस जो है वो डायरेक्ट किसके खाते में जाते थे, रेलवे के खाते में चले जाते। जैसे 100 रुपए से मान के चलते हैं कि 3 रुपए जो है वो रेलवे के पास चले गए और 20 रुपए जो है वो किस में चले जाएंगे, वो चले जाएंगे आम बजट में। उसके बाद 10 रुपए जो है वो Defence में चले जाएंगे, कुछ अनदर सेक्टर्स के लिए, इंडस्ट्री के लिए जो है वो वहां पे बजट बनाया जाता है। लेकिन 2017 के बाद इस रेलवे बजट को खत्म कर दिया गया और रेलवे बजट को मर्ज कर दिया गया किसमें, आम बजट में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि रेलवे का पेपर है, एनटीपीसी का एग्जाम है, तो रेलवे से रिलेटेड क्वेश्चन वहां पे आपके लिए बन सकते हैं। उसके साथ साथ SSC जीडी के लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। Next question, due to oil crisis most of the developed countries faced the problem of, यानी कि तेल के संकट के कारण, जहां पे ऑयल है, तेल के संकट के कारण अधिकांश विकसित देशों ने डैश की समस्या का सामना किया है। यानी कि कौन कौन सी समस्याएं जो हैं वो उन कंट्रीज को देखने पड़ती हैं, किसके कारण? तेल के संकट के कारण। आपको पता होगा कुछ समय पहले जो है वो भारत में भी ट्रक्स या जो टैंकर्स थे उनके लिए एक बिल लाया गया था, हिट एंड रन का जो एक बिल था उनके लिए वो पारित किया गया। उसके बाद कुछ समय के लिए जो है वो थी स्ट्राइक रही थी, तो उस वजह से क्या हुआ था कि भारत में भी तेल का संकट जो है वो देखने को मिला था। तो आपको यहाँ पे बताना है कि कौन सी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, मुद्रास्फीति, अस्फीति, मुद्रास्फीति जनित मंदी या फिर मांग और पूर्ति। तो इसका जो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा वो है स्टैगफ्लेशन, यानी कि मुद्रास्फीति जनित मंदी, यानी कि मंदी आ जाती, मार्केट जो है वो सारी की सारी डाउन हो जाती है, अर्थव्यवस्था जो है वो हमारी बिगड़ जाती है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से जो है वो डे बाय डे जो है वो अर्थव्यवस्था में चेंजेस जो हैं वो आ रहे हैं, और किसके कारण आ रहे हैं? तेल के संकट के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Indian telecom company is world fifth strongest brand, यानी कि कौन सी भारतीय दूरसंचार कंपनी है जो विश्व की, यानी कि पूरे वर्ल्ड की बात कर रहे हैं, कौन से नंबर पे? फिफ्थ नंबर पे, पांचवी सबसे मजबूत ब्रांड है। आज आपको पता है भारत में रिलायंस जियो है, एयरटेल है, आइडिया है, वोडाफोन है, चारों ही भारत की कंपनियां हैं, जिसमें से जियो और एयरटेल ये हमेशा पहले दूसरे नंबर पे ही रहती हैं, कभी एक पहले तो कभी दूसरी पहले। आपको बताना है कि विश्व में पूरे वर्ल्ड में जो पांचवें नंबर पे आती है वो इनमें से कौन सी है। ये एसएससी का प्रीवियस ईयर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो जियो है, रिलायंस जियो है, ये पूरे विश्व में टेलीकॉम की फिफ्थ नंबर की सबसे मजबूत कंपनी जो है वो जानी जाती है। रिलायंस जियो भारतीय दूरसंचार कंपनी विश्व की पांचवी सबसे मजबूत ब्रांड है, ब्रांड में पांचवें नंबर पे आती है पूरे वर्ल्ड में, किसमें? टेलीकॉम सेक्टर में। एप्पल जो है, एप्पल ये विश्व की सबसे सबसे मूल्यवान ब्रांड है, यानी कि सबसे महंगी। एप्पल के जो भी प्रोडक्ट्स हैं, फोन्स हैं, अगर उनका चार्जर भी है तब भी वो हजारों के हिसाब से, लाखों के हिसाब से उनके फोन ही आज जो है वो आते हैं। सेकंड पे है अमेजन और थर्ड पे है गूगल। ये आप ध्यान रख सकते हैं, यहाँ पे ये आपके पास इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 है, भारत सरकार का बजट पहले मार्च के महीने में प्रस्तुत किया जाता था। पहले जो बजट है वो मार्च के महीने में होता था, लेकिन अब इसे नॉर्मली फरवरी में जो है वो इसको प्रेजेंटेड किया जाता है, इसको फरवरी में प्रेजेंटेड किया जाता है। तो ये कब से किया जा रहा है आप देख सकते हैं, ये आपसे पूछा गया था मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर 2022 में। SSC GD का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपके लिए रहेगा। CHSL, MTS अभी अपकमिंग आपकी एग्जाम है ऑल इंडिया लेवल के, रेलवे का एग्जाम है, हिमाचल के डिफरेंट एग्जाम है, उनमें आपका ये क्वेश्चन बन सकता है। क्योंकि जो PGT यानी कि जो व्हीकल से रिलेटेड है या फिर कोई आपके पास बजट से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वहां पे ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहता है। भारत सरकार का जो पहले बजट था वो मार्च में प्रेजेंट होता था और उसके बाद उसको फरवरी में प्रेजेंट किया गया, यानी कि कब से उसको किया गया था, 2017 से। 2017 से इसको मार्च से हम कहां पे ले आए थे, इसको फरवरी में ट्रांसफर किया था। ये है इसकी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। भारत सरकार का बजट पहले मार्च के महीने में प्रस्तुत किया जाता था और वर्ष 2017 से इसको मार्च से हटा के जो है वो फरवरी मंथ में इसको ट्रांसफर किया गया था। और पहली बार फरवरी मंथ में बजट किसने पेश किया था, उस समय के जो वित्त मंत्री थे अरुण जेटली जी, उन्होंने मार्च महीने से फरवरी में जो है वो उसको प्रस्तुत किया था। आप कमेंट करके बता सकते हैं कि अरुण जेटली जी के नाम के ऊपर एक स्टेडियम का नाम रखा गया, उस स्टेडियम का पूरा नाम क्या है, कमेंट करके जरूर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेवंथ क्वेश्चन रहेगा, the two countries which are connected with Maitri Setu bridge, यानी कि वह देश आपको बताने हैं जो मैत्री सेतु पुल से जुड़े हुए हैं। मैत्री सेतु पुल उनसे वो जुड़े हैं। भारत और नेपाल, भारत और श्रीलंका, भारत और बांग्लादेश या भारत और म्यांमार। अब देखिए मैत्री की बात की जा रही है तो भारत तो है ही है, भारत के साथ और कौन सा देश है जो कि मैत्री सेतु पुल से जुड़ा हुआ है, तो ये आपको पता होना चाहिए। इसका जो आंसर है वो है भारत और बांग्लादेश। भारत और बांग्लादेश इसका राइट आंसर रहेगा। मैत्री सेतु पुल जो है उसमें किसका किसकी कौन सी कंट्रीज जो है वो अपनी बाउंड्री शेयर करती हैं, भारत और बांग्लादेश। तो ऑप्शन सी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैत्री सेतु पुल जो है उसमें भारत का कौन सा हिस्सा जो है वो लगता है। इसका निर्माण सबसे पहले फेनी नदी पे किया गया है। फेनी नदी, मैत्री सेतु पुल का निर्माण फेनी नदी पर किया गया है। भारत का जो राज्य है जो कि बांग्लादेश के आसपास है, घिरा हुआ है, त्रिपुरा। तो त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच जो बाउंड्री शेयर की जाती है पुल से, उस पुल का नाम है मैत्री सेतु पुल। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए रहेगा। कौन सी नदी पर है? तो फैनी नदी पर है। Next question, question number 8, who was the first woman finance minister to present the budget in the government of India? Static GK का क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन। भारत सरकार का बजट प्रस्तुत करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री कौन थी? पहली महिला वित्त मंत्री की बात कर रहे हैं। सबसे पहले इंदिरा गांधी, उसके बाद है सुषमा स्वराज, उसके बाद स्मृति ईरानी और लास्ट है निर्मला सीतारमन। तो इसका राइट आंसर आपके पास रहेगा option number A, Indira Gandhi. वर्तमान में जो हमारे वित्त मंत्री हैं उनका नाम है निर्मला सीतारमन, निर्मला सीतारमन। लेकिन पहली बार ऐसी लेडीज जिन्होंने बजट को प्रस्तुत किया था तो उनका नाम था इंदिरा गांधी। भारत सरकार का बजट प्रस्तुत करने वाली प्रथम महिला वित्त मंत्री इंदिरा गांधी थी। जब इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी तो एक वर्ष के लिए उन्होंने वित्त मंत्रालय का कार्य जो है वो स्वयं ही संभाला था। देखिए क्या चीज होती है, जब भी मंत्रिमंडल डिवाइड किया जाता है, सेपरेट किया जाता है अपने मंत्री परिषद में, तो वहां पे कुछ पार्ट जो है वो प्राइम मिनिस्टर अपने पास खुद रखते हैं। जैसे अगर प्रधानमंत्री मोदी जी की बात करूं तो जो अंतरिक्ष का जितना भी कार्यभार है वो उन्होंने अपने पास रखा है। बाकी डिपार्टमेंट सबको अलग अलग दे दिए, गृह मंत्रालय किसी को दिया है, रक्षा मंत्रालय किसी और को दिया है, कि सड़क परिवहन मंत्रालय किसी और को है। यहाँ पे बताया गया कि इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी, लेकिन उन्होंने वित्त मंत्रालय का जो कार्य है उसका प्रभार खुद पर ही रखा था, खुद ही उन्होंने उस चीज को संभाला था। तो ये ऐसी पहली महिला बनी थी जिन्होंने जो है वो संसद में बजट को पेश किया था। इस दौरान वर्ष 1970 का आम बजट उन्होंने ही पेश किया था। और अगर क्वेश्चन इस वे में पूछा जाए कि ऐसी वित्त मंत्री का नाम बताना है, क्योंकि यहाँ पे आपको वित्त मंत्री का नाम अगर आपको वित्त मंत्री के तौर पे पूछा जाए तो यहाँ पे वित्त मंत्री के तौर पे निर्मला सीतारमन इंदिरा गांधी के बाद भारतीय इतिहास में बजट पेश करने वाली जो है वो दूसरी वित्त मंत्री है। और ये एट प्रेजेंट टाइम भी भारत की जो है वो वित्त मंत्री है, क्योंकि 2024 की हम बात कर रहे हैं, 2024 के जो वित्त मंत्री है, फाइनेंस मिनिस्टर, उनका नाम है Nirmala Sitharaman. Next question, question number 9, संयुक्त राष्ट्र की कोवैक्स योजना के अंतर्गत कोविड-19 की मुफ्त वैक्सीन पाने वाला पहला देश कौन सा बना है? भारत के द्वारा जो है वो काफी ज्यादा वैक्सीन जो थी वो बनाई गई थी कोरोना वायरस के लिए और काफी हेल्प जो है वो अनदर कंट्रीज को की गई थी। आपको बताना है कि संयुक्त राष्ट्र की जो कोवैक्स है योजना के अंतर्गत आने वाली कोविड-19 की जिसको मुफ्त दवाई दी गई थी, क्योंकि पूरे वर्ल्ड में कोविड-19 फैला था, तो मुफ्त दवाई जिसको दी गई थी उसमें पहला देश कौन सा है ये आपको बताना है। ऑप्शन है घाना, नाइजीरिया, अफ्रीका या सूडान। इसका राइट आंसर है option number A, Ghana. Ghana ऐसा पहला देश बना था जिसको कोवैक्स योजना के तहत कोविड-19 की मुफ्त वैक्सीन जो थी वो मिली थी और सबसे पहले मिली थी, इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये आपके पास यहाँ पे इसकी डिस्क्रिप्शन दी गई है। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन रहेगा question number 10, who is the second Indian born American woman astronaut to fly to space? आपको बताना है अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी अमेरिकी महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी। हम सभी जानते हैं कि पहली कौन थी, पहली थी कल्पना चावला। ये ऑप्शन तो यहाँ पे नहीं आएगा, ये आप देख सकते हैं एसएससी का 2021 का क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही हम डेली डिस्कस करते हैं। तो आपको बताना है कि कल्पना चावला जो थी वो तो थी पहली भारतीय थी जो कि नासा के थ्रू कहां पे गई थी, स्पेस में गई थी। आपको बताना है भारतीय मूल की दूसरी महिला कौन थी, शिरीषा बांदला, श्रेया बांदला या फिर रितु कारीधाल। इसका राइट आंसर है शिरीषा बांदला। शिरीषा बांदला जो थी ये भारतीय मूल की दूसरी महिला बनी थी जिन्होंने नासा के थ्रू जो है वो अपना कदम जो है वो अंतरिक्ष में रखा था। ये आप यहाँ पे इसकी डिस्क्रिप्शन जो है वो पढ़ सकते हैं। तो आज की क्लास के लिए इतना ही हम डिस्कस करेंगे। I hope आपको आज की क्लास काफी अच्छी लगी। आप साथ साथ में हमारे साथ नोट्स जो हैं वो आप बनाते चलिए। वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you so much.